नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विमल सिंह, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे KVS PRT provisional answer key आने के बाद क्या सेफ स्कोर आपका रहेगा, उसको लेकर के हमने आपका मॉर्निंग में ही अभी से 2-3 घंटा पहले एक वोट बेस्ड आपसे क्वेश्चन पूछा था, उसमें काफी लोगों ने अपने आंसर दिया है। अब वो सही है तब तो हमारा डाटा सही निकल करके आएगा। अब वो वाले बच्चे होंगे कि पेपर के बाद निकल करके आ रहे हैं 180 प्लस और आंसर की आते आते 110 में आ गए, तो फिर हमारा डाटा गड़बड़ हो जाएगा। उसके अलावा हमने कमेंट भी यहाँ पर दिखाएंगे और सबसे लास्ट में एक सेफ कट ऑफ की बात भी करेंगे कि कितना सबसे बेस्ट कट ऑफ मेरे अकॉर्डिंग रहेगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं जो हमने क्वेश्चन पूछा था उसकी। अभी तक लगभग 4,500 वोट इसमें हो चुके हैं और ये 3 घंटा पहले हमने जो है वो डाला था। KVS PRT कितने नंबर आ रहे हैं आपके, यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो कितने नंबर, 100 से 110 वाले भैया 35% बच्चे हैं। 35% का मतलब समझ रहे हैं 3.5, तो ये जो बच्चे होंगे वो 4,500 में से काउंट होंगे। अगर आप निकालेंगे वही लगभग 1575 के करीब आपके इतने बच्चे हैं। अभी जैसे जैसे संख्या और ज्यादा बढ़ेगी ना तो ये फिर रेशियो और ज्यादा अच्छा निकल करके आएगा। अभी तो हम इसी 4.5 के हिसाब से 4,500 बच्चों के हिसाब से निकाल रहे हैं। अब जैसे यहाँ रेंज जो है 100 से 110 वाली, मुझे लगता है कि इतनी कम कट ऑफ तो नहीं जाने वाली। इतने कम कट ऑफ वाले छात्रों को उम्मीद बहुत ही कम है। इस रेंज में है तो एक उम्मीद बन सकती है, S C S T category की भी यहाँ तक जा सकती है और उससे नीचे शायद मुश्किल ही जाए। तो 111 से 120 वाले 26% लोग हैं, मतलब 4,500 का 25%, और उसमें 1% और जोड़ देंगे 26, तो वही लगभग 1170 के करीब आएगा। तो 1170 के करीब आपके यहाँ पर छात्र आपको देखने को मिल रहे हैं। सबसे ज्यादा जो छात्रों की परसेंटेज अभी तक मुझे देखने को मिल रही है वो देखने को मिल रही है इस वाली रेंज में, यानी जो असली फाइट होगी वो होगी 121 से 130 के बीच में। यहाँ पर 22% है, हालांकि जो लगभग इस 4.5 के हिसाब से 990 कुछ बनेगा, मान लीजिए 1000 करके, तो ये आपके यहाँ पर हो जाएंगे। 10% यहाँ पर हैं, ये तो अपने आप को एकदम राजा समझेंगे। और इससे ऊपर वाले राजा एक्चुअल में जो 140 प्लस प्लस आप देख रहे हैं 6% छात्र, ये अपने आप को एकदम राजा समझें। और 131 से 140 ये अपने आप को सेफ समझ सकते हैं, क्योंकि भैया इस रेंज में अगर बहुत ज्यादा है और इसमें आप हैं तो एकदम मतलब निश्चिंत होकर के बैठ सकते हैं। 131 से 140 में 10%, तो वो 4,500 का 10% 450 सीधे सीधे हो जाएगा। तो यहाँ पर 450 लगभग करीब है इस अकॉर्डिंग के, इस वोट्स के अकॉर्डिंग, और यहाँ पर 6%। तो ये तो हमने देख लिया आपका कि यहाँ पर सबसे ज्यादा अगर इससे निष्कर्ष निकालें तो यहाँ पर रेंज सबसे ज्यादा बच्चों की जो है वो इस रेंज में है 121 से 130। यहाँ वाले बच्चे सेफ हैं और यहाँ वाले बच्चे तो भगवान अपने आप को समझे, मैंने पहले ही कह दिया। अब थोड़ा सा और कमेंट भी देख लेते हैं कुछ कुछ लोगों के, जिससे आपको आइडिया लगेगा कैसे कैसे नंबर लोगों के आ रहे हैं। तो देखिए मोस्टली जो नंबर देखने को मिल रहे हैं, जैसे यहाँ पर 120 नंबर है ओबीसी 28 फरवरी मॉर्निंग शिफ्ट। अच्छा, एक चीज को ध्यान रखना है, अभी असली खेल तो आपका बाकी है, वो जो पीछे से आता नहीं है कि पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त, पीछे से नॉर्मलाइजेशन अभी आएगा ना, तो वो अभी बाकी है, उसको मत भूलिएगा। वो नंबर अभी देखिएगा कहाँ जाता है। आरती जी 121 करके हैं, 132 जो है इस तरीके वाले बच्चे एकदम सेफ हैं। विनोद जी एक सौ उनतालीस ओबीसी, बहुत ही बेहतरीन, बिल्कुल। प्रियंका जी 122 ओबीसी, प्रियंका जी 107 ओबीसी, प्रियंका शर्मा जी 119, लगभग अगर 120 प्लस है मुझे पर्सनली लग रहा है तो काफ़ी लोग हैं 120 से 130 की रेंज में। बाकी प्रिया सिंह एससी कैटेगरी 100, यहाँ पर चांसेस जो है वो थोड़ा सा कम है। सोनी जी 133 बढ़िया सेफ जोन है। एमएसजी 123 ओबीसी, ये भी ठीक ठाक है, परंतु अगर थोड़ा सा 125 प्लस होते और अच्छा लगता। प्रीति जी 111 PRT 24 second shift, KNT 126 आ रहे हैं। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी, हाँ जैसे कैटेगरी वाइज है, यहाँ पर अगर थोड़ा सा रिजर्वेशन देखिए, general OBC same cut off 2018 2016 तो कोई खास अंतर नहीं आएगा। ईडब्ल्यूएस एससी एसटी कैटेगरी इसमें आपको बेनिफिट मिल सकता है। अमर जी 120 बन रहे हैं 28 फरवरी सेकंड शिफ्ट, हाँ ठीक ठाक है। वैशाली जी 115 ईडब्ल्यूएस, राय जी 126 एससी कैटेगरी, लक्की जी 124 पीआरटी, मुकेश जी 134, ये बेस्ट है रेंज आपकी। 128 180 ये भी बढ़िया रेंज है आपकी, 128 फरवरी मॉर्निंग शिफ्ट। और ये भी है जो शिफ्ट वाइज आपका भी नॉर्मलाइजेशन होगा तो हो सकता हो घट जाए और नंबर। अक्षिता सी 122 जनरल एनी चांस, 21 फरवरी फर्स्ट शिफ्ट 132 मार्क। देखिए जो यूपी ट्रिपल एस सी पेट का पेपर हुआ था उसमें उन्होंने क्या किया था कि कुछ शिफ्ट के नंबर घटाए भी थे, कुछ के बढ़ाए भी थे। अब यहाँ पर ये कैसे करते हैं, करते भी हैं नहीं करते हैं, जैसे सीटेट में तो ये होता है, वहां तो ऐसा नहीं है। बाकी इन्होंने अपने मेंशन कर रखा है, इनकी वेबसाइट पे जाएंगे, इन्होंने कहा है कि मल्टीपल शिफ्ट में अगर पेपर आपका होता है उस कंडीशन में हम नॉर्मलाइज कर सकते हैं स्कोर। तो देखते हैं क्या आगे देखने को मिलता है। ये भैया 132 वाले एकदम बढ़िया हैं। अब मयंक जी 134 नंबर एकदम बढ़िया नंबर, एकदम सही जगह है। ये जो 130 वाले हैं वो तो इंटरव्यू को अपने आप से तैयारी तुरंत एकदम स्टार्ट रखी है। गौरी 128 ये भी सही है, 24 और ओबीसी कैटेगरी 24 फरवरी फर्स्ट शिफ्ट ठीक है। प्रशांत जी 144 180 ओबीसी 22 फरवरी फर्स्ट शिफ्ट बहुत ही अच्छे नंबर हैं। 144 वाले तो मैंने पहले ही कह दिया अपने आप को राजा समझें। 123 PRT INTERVIEW की तैयारी, हाँ 120 वाले भी सोच सकते हैं अभी तक। 135 ईडब्ल्यूएस सही है, 130 नंबर 28 को सेकंड शिफ्ट इस प्रकार से भी सही है। वरुण जी एक सौ बीस, इक्कीस ओबीसी, मनोज जी 123। तो इस तरीके से काफी कमेंट हैं, तो सारे नहीं दिखा रहे हैं, जो कुछ हैं जिससे आपको अंदाजा लग, लग सके कैसे कैसे यहाँ पर नंबर लोगों के देखने को मिल रहे हैं। अब देखिए वो बात करते हैं कि एग्जैक्ट जो कैटेगरी वाइज कितनी कट ऑफ जा सकती है अकॉर्डिंग टू मी।
अगर मेरे अकॉर्डिंग देखें तो सेफ स्कोर जो है वो है आपका 140 प्लस। अगर यहाँ आ रहे हैं तो तो अपने आप को एकदम आप सेफ समझ सकते हैं, क्योंकि अगर औरों के नंबर देखेंगे उसके अकॉर्डिंग 140 प्लस वालों की संख्या बहुत ही नाम मात्र देखने को मिल रही है। परंतु एक चीज को समझिएगा, कुछ छात्र यहाँ पर ऑनलाइन ही तैयारी नहीं करते हैं, कुछ छात्र हैं जिनको ऑनलाइन से कोई लेना देना नहीं है। पूरे भारत में इतना बड़ा लेवल पर पेपर हो रहा है तो बहुत से ऐसे छात्र यहाँ निकल करके आएंगे जो अपना यहाँ स्कोर कमेंट में बताने नहीं आ रहे हैं, पर उनके नंबर आए होंगे, उनके अच्छे से अच्छे नंबर आए होंगे, तो वो भी सब इसमें फाइट कर रहे हैं। इसलिए हमने यहाँ पर जनरल की जो कट ऑफ रखी है वो 130 से 135 रखी है, क्योंकि बहुत से ऐसे बच्चे भी होंगे जिसमें आपके, और ये मैंने हाईएस्ट कट ऑफ ही रखी है सबके नंबर देखते हुए कि मतलब अगर इस जोन में है तो मतलब आप अपने इंटरव्यू की तैयारी कर सकते हैं। कट ऑफ जो है आपकी जर्नल की 120 से लेकर के 130 के बीच में भी जा सकती है, डिपेंड करता है कितने बच्चे इसमें आ रहे हैं। ज्यादातर जो बच्चे आ रहे हैं वो इसी रेंज में ही आ रहे हैं, परंतु अगर आप इस रेंज में आ रहे हैं, जो ये रेंज लिखी है, ये रेंज आपकी सबसे बेस्ट मुझे लग रही है मेरे अकॉर्डिंग, कि अगर 130 से 135 जनरल में आपके आ रहे हैं तो आप बेधड़क से अपनी जो तैयारी है वो शुरू कर सकते हैं। ओबीसी में 130 से 135, क्योंकि सेम कट ऑफ ही आपको देखने को दोनों जगह ही मिलती है, मैंने पहले भी दिखाया है। ईडब्ल्यूएस में लगभग 5 नंबर का अंतर आ सकता है और एससी एसटी कैटेगरी में और कम जा सकता है 120-25 तक। तो ये मेरे अकॉर्डिंग है अगर आपको अपने इंटरव्यू की तैयारी के लिए लेकर के सोचना है। और जो 140 प्लस है वो तो अपने आप को एकदम पूरी तरीके से सेफ समझ सकते हैं, क्योंकि मुझे लगता है कि नंबर आएंगे, हो सकता है 150-60 भी आएंगे, पर उन छात्रों की संख्या कम होगी, इसलिए उतना हाई कट ऑफ जाने की कोई संभावना नहीं है जिस रेंज में सबसे ज्यादा। जैसे 2018 का पेपर उठा करके देखेंगे तो स्टार्टिंग के जो बच्चे थे लगभग 126 से लेकर के 110 तक, वहां केवल 200 बच्चे थे। उसके बाद 110 से लाइन से शुरू हो गए थे, 200 से लेकर के 2000 3000 जाएंगे तो 100 से लेकर के 110 की रेंज में बहुत ज्यादा बच्चे थे। सेम यहाँ भी होगा, देखिएगा कि जब निकलेगा तो उसमें स्टार्टिंग के जो बच्चे होंगे वो आएंगे, 165 भी आएंगे, उससे आगे पीछे भी आएंगे, 150 भी आएंगे, पर धीरे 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 जो ज्यादा नंबर आएगा बच्चों का रेंज जो वाला वो इसी रेंज में देखने को मिल सकता है। देखते हैं बाकी क्या कुछ होगा, एक्सपेक्टेड मैंने बता दी। बाकी यदि आपको कुछ और लगता है आपके अकॉर्डिंग कोई और कट ऑफ हो सकती है तो अपना जो अनुमानित स्कोर है यानी कट ऑफ का वो आप कमेंट में बता सकते हैं। और बाकी जिन्होंने अभी तक उसमें वोट नहीं किया है, जो हमने वोट वाला भी स्टार्टिंग में दिखाया था, तो वोट अपना अवश्य दीजिएगा। कोशिश हम कर रहे हैं वो ज्यादा से ज्यादा वोट अगर उसमें मिल जाए तो उससे एक और अंदाजा निकल करके आ सकता है कि कितने बच्चों के एवरेज नंबर आएंगे। तो आज वीडियो में इतना ही रखते हैं। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर कीजिएगा और लोग साथ शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए सभी को नमस्कार, जय हिंद।